नेक्स्ट कोश्चिनेट ही रेस्ट दी पावर माइनस 5 इंटू 10 रेस्ट दी पावर माइनस 5 इंटू 125 अपॉन 5 रेस्ट दी पावर माइनस 7 इंटू 6 रेस्ट दी पावर माइनस 5 हम यहां देख रहे हैं कि 3 रेस्ट दी पावर 5 है अब यहां पर 3 10 125 और 5 और 6 है तो हम इसे थोड़ा ब्रेक करेंगे तो 10 को हम क्या लिख सकते हैं तो इन्टू 5 5 तू जा तेन और वोल पावर माइनस वाइफ तो इन्टू 5 तेन हो जायागा तो यह अपिस बेलंस हो गया इसे लिख सकते हैं 5 इन्टू 5 इन्टू 5 यानि 5 की पावर 3 अब करेंगे तो 125 होता है हां 5 इसे पॉजिटिव बनाने के लिए हम इसे डिनोमिनेटर से निम्रेटर में चेंज करेंगा तो माइनस हो जाएगा प्लस 7 अब यहां भी देख रहे हैं अपन की 6 माइनस में है तो यह पॉजिटिव करने के लिए भी हो क्या पॉजिटिव अब थोड़ा से स्कोर सिंपलिवाई करता है 3 रेस तो दी पावर माइनस 5 इन 2 इन दोनों का सेपरेट पावर ही है तो हम अलग-अलग कर सकते हैं 2 रेस तो दी पावर माइनस 5 कर दिया 5 रेस तो दी पावर माइनस 5 कर दिया इन 2 5 रेस तो दी पावर 3 5 रेस तो दी पावर 7 यहां 6 है तो 6 को भी हपन 2 इन 2 3 बना सकते हैं यानि कि 2 into 3 raise to the power 5 आगे शोलो कर लेते हैं हम देख रहे हैं हम आपर की एक step और शोलो कर लेते हैं यहां से पहले या तो इसे में डाय कर लेता हूं इतना कर दिया अब इसके बाद में अगर यह अलग हो जागा तो यह इसकी भी power 5 और इसकी भी power 5 हो सकता है यह मैंने एक step में कर दिया थाकि calculation से जाया देखो यहां 3 raise to the power minus 5 है और यहां plus 5 है तो plus 5 से minus 5 cancel कैसे होगा देखो 3 बेसम है तो power होती है plus power plus होती है तो यहीं कर लेता हूं 5 और 5 plus का minus 0 तो यह बन जागा 1 और आल किसी भी power 0 1 कहलाती है यह आपका first solve हो गया अब आते हैं आगे यहां 2 raise to the power 5 है यहां 2 raise to the power minus 5 है तुरा सही से कर लेता है 2 raise to the power minus 5 plus 2 raise to the power plus 5 बेस सेम है तो power होगी प्लस यह power plus कर दी power plus करेंगे तो वापस 2 minus 5 plus 5 हो जाता है 0 तो यह भी होगया वापस से 1 यह हमारे 2 number solve हो गए अब बचा क्या 5 वाले है कर लेते हैं सभी का बेस समय से भी पावर प्लस होगे तो मैंस प्लस त्रिये प्लस ट्रीप मैंस तो यह हो है फाइअ पर आइफ द्स दियु…